हलो दोस्तों मेरा ना मैं मुहम्मद कैसर और आप देख रहा हैं Study Channel योपे ट्रिबलर सी पेट दो हुजार एकिस का रिजल्ट आज 28 अक्टूबर को जारी हो गया है और कैसे आप अपना रिजल्ट चेक करेंगे मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ चुकि ऑफिसल वेबसाइट चल नहीं रही है और बहुत सारे समस्याएं आ रही है तो दोस्तों मैंने कली आपको बताया था कि अगले एक से दो दिनों में पेट का रिजल्ट आ जाएगा बिल्कुल वही हुआ बहुत सारे चैनल्स पर लोग चिला रहते कि 15 नॉमबर के बाद रिजल्ट आएगा लेकिन जो जानकारी हमारे दोवारा दी गई थी वही 100 परसंट सही हुई है और 24 अगस्त को होई P.E.T की परिक्षा का रिजल्ट आज 28 अक्टूबर को आ गया और आज से लेकर एक साल तक आपका रिजल्ट मान रहेगा कुछ लोगों का रिजल्ट रुख भी गया है किन छात्रों का रिजल्ट रुखा उसके बारे में जानकारी दी गई है जिनोंने अपने OMA seat पर रश्न पुस्तिका सिरिज नहीं अंकित की थी या एक से अधिक किया था उनका रिजल्ट रुख गया है और उनका भेर्थन निरस्थ हो गया है और भी कुछ चीज़ें यहां पर दी गई है आप पढ़ सकते हैं अनफेर मिंस वालों का रिजल्ट रुख गया है कुछ लोगों का रिजल्ट अभी जाच के अधीन है रिजल्ट जारी तो हो गया है लेकिन under investigation है और कुछ लोगों का provisional रूप से result जारी कर दिया गया है और इनका परड़ाम घोशित हो गया है result देखने के लिए आपको जाना है www.go.in के officer website पर home page पर आपको result वाले section में इस तरह का option देखने को मिलेगा click here to view, preliminary, eligibility, pet 2021 result या scorecard जैसे ही दोस्तों आप इस पर click करेंगे page थोड़ा सा load होगा कई बार website open नहीं हो पा रही है आपको दोस्तों क्या करना है मैं आपको बिलकुल आसान तरीका बताता हूँ आप हमारे टेलेग्राम चैनल को अभी के अभी जोईन कर लीजिए लिंक description box में और pin comment में दिया गया है आपको direct link मिल जाएगा result चेक करने का जैसे ही आप link पर click करेंगे ये वाला page आपके सामने आएगा और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं उपर दो option है इसका आपको ध्यान रखना है नहीं तो आप परिशान हो जाएगे और आपका result नहीं खुलेगा पहले देखी यह option यहाँ पर tick है यहाँ पर अगर option टिक है तो आपको इस वाले में अपना registration number डालना है यहाँ पर डिटाबर डालना है, gender डालना है यह वाला capture code यहाँ पर enter करके see result पर click करना है आपका result खुल जाएगा और अगर आपको roll number से अपना result चेक करना है तो आपको यहाँ पर tick लगाना पड़ेगा तो यहाँ पर tick लगाएंगे तो आपको इस वाले option में अपना roll number डालना होगा बाकर details as it is रहेंगी और see result पर click करेंगे तो आपका result खुलेगा और percentile में आपका result सो होगा 95, 96, 98 जतना भी percentile आपने score किया होगा तो इसका आपको ध्यान रखना है ने तो आप परिशान हो जाएंगे और अगर आप अपना registration number भूल गए हैं तो यहाँ पर click करके details को fill करके आप अपने registration number को दुबारा से पा सकते हैं और अगर आप अपने application का status देखना चाहते हैं कि वो reject हुआ है या unfair means में या फिर आपका भेर्थन cancel हुआ है जो भी होगा application status पर click करके आप देख सकते हैं तो यह है आसान तरीका और यहाँ से आप अपने result को देख पाएंगे वीडियो पसंद आया तो like और share जरू कर दीजिएगा चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरू दबा लिजिए दोस्तों ताकि आपको इची तरह की सभी latest और authentic information मिलती रहे थांक्स और watching और इस कोर्स के अद्ध में आपको certificate भी मिलेगा इंडिया के top teachers आपको यहाँ पर मिल जाएंगे total quality content मिलेगा वो भी बहुत ही कम price में link description box में दिया गया है